सबको मेरा दिल से नमस्कार। जगत कि रचना का और एक एपिसोड में मैं आप सभी को स्वागत करता हूं। आज का टॉपिक है उत्पत्ति चार का आठ से दस। लिखा है, cain ने अपने भाई के साथ बातचीत किया। इसके बाद cain ने अपने भाई को हत्या किया। उसके बाद नौ पद में परमेश्वर ने cain का एक, cain को एक सवाल करते हैं, तुम्हारा भाई हाबिल किधर है? क्या परमेश्वर के नहीं पता कि cain ने हाबिल का हत्या किया? पता है। फिर भी परमेश्वर ने पूछा cain की मुख से कुछ सुनने के लिए, लेकिन cain परमेश्वर के एक कठिन उत्तर दे रहे हैं, मुझे नहीं पता, मैं क्या मेरे भाई का रक्षा करने वाला हूँ? मुझे नहीं पता। ये बात हमें यह सूचित करता है कि cain ने झूठ बोल रहे हैं और उनकी बातचीत से ये पता चल रहा है कि cain सिर्फ हत्याकारी ही नहीं, वह दांभिक है और मिथ्यावादी भी है। तो फिर परमेश्वर ने cain की भेंट को स्वीकार ना करके बिल्कुल ठीक किया था, क्योंकि वचन में लिखा गया है कि परमेश्वर कभी गलती नहीं करता है। अगर दस पद में हम देखेंगे, यहाँ लिखा गया है, तुम्हारा भाई हाबिल का खून भूमि से हमें बुला रहा है। खून ही जीवन है। इधर ये आक्षरिक रूप में लिखा नहीं गया है। जब हाबिल को वध किया जा रहा था, उसी टाइम में वो परमेश्वर को पुकार रहे थे। परमेश्वर ने हाबिल को क्यों रक्षा नहीं किया? यह परमेश्वर की योजना है। उसी के बाद हम सब कुछ समझ पाएंगे। परमेश्वर की वचन को ऐसे सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में। धन्यवाद।